चलिए जी, thank you so much for coming back. मेरा नाम है सुनील अधिकारी और आप देख रहे हैं student can I help you. कैसे हैं बच्चे लोग सारे? आज का वीडियो अगेन बहुत ही खास, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो नंबर 4 है हमारा कैरियर काउंसलिंग सीरीज का। I hope so what to choose after 10th career counselling हमारी सीरीज चल रही है, जिसमें पहले ही मैं 3 वीडियोस बना चुका हूं। वीडियो नंबर 4 है। पहला वीडियो स्ट्रीम सिलेक्शन के ऊपर था, सेकंड वीडियो आर्ट्स स्ट्रीम की पूरी मैंने इंफॉर्मेशन दी थी, थर्ड वीडियो में कॉमर्स स्ट्रीम की पूरी नॉलेज आपको शेयर करी थी मैंने। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं साइंस स्ट्रीम की। जी हां, अगर आपने अपना कैरियर सेलेक्ट कर लिया है, स्ट्रीम सेलेक्ट कर ली है और आपको थोड़ा बहुत भी इंटरेस्ट है Science Subject में और उसके बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा खास, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के वीडियो में आपको डिटेल इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। मैं पहले ही ओवरव्यू दे देता हूं क्या क्या होने वाला है आज के वीडियो में। आज के वीडियो में सबसे पहले मैं आपको क्लेरिफाई करूंगा कि तीन जो सिलेक्शन क्राइटेरिया आता है कि पीसीएम चुने, पीसीबी चुने या पीसीबीएम चुने, उसके बीच में तीनों में के बीच में क्या डिफरेंस होने वाले हैं, प्लस कौन कौन से कंपलसरी सब्जेक्ट होने वाले हैं, कौन कौन से ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको मिलने वाले हैं 11th science में, प्लस एडिशनल सब्जेक्ट का क्या क्राइटेरिया रहता है और कैरियर ऑप्शंस क्या क्या अवेलेबल है स्ट्रीम के बेसिस पर, पीसीएम में क्या कैरियर ऑप्शन है, पीसीबी में कैरियर ऑप्शंस क्या हैं और पीसीएम भी अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो वहां पर क्या क्या कैरियर ऑप्शंस हैं। तो बहुत कुछ होने वाला है आज के वीडियो में, इसलिए शुरू से लेकर एंड तक वीडियो को देखिएगा और चैनल SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, जैसे ही आप एंटर करते हैं साइंस प्रोफेशन में, मतलब 10th के बाद अगर आपने सेलेक्ट कर लिया है, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत भी इंट्यूशन है Science Subject की तरफ या साइंस स्ट्रीम की तरफ, तो साइंस जो स्ट्रीम है आपका welcome करती है। बेसिकली 3 गेट बने हुए होते हैं, 3 गेट। एक एनालॉजी से समझ रहे हैं यहां पर। देखिए 3 गेट, पहला गेट होता है पीसीएम का, दूसरा गेट पीसीबी का और तीसरा गेट होनहार बच्चों के लिए पीसीबीएम का, राइट। तो तीन जो डिफिकल्टी शुरू में आपको अराइज होती है वो इसी में होती है कि सर ये तीनों में क्या डिफरेंस है, हम कैसे चुने। देखिए अगर आपकी मैथ स्ट्रांग है, कैसे पता लगेगा मैथ स्ट्रांग है? अपना बैकग्राउंड देखकर। 8th 9th 10th में आपने मैथ सब्जेक्ट पढ़ा है तो आपको क्या पसंद थी मैथ, इंटरेस्ट आता था, अच्छे नंबर आ रहे हैं आपके मैथ में, राइट। तो आपको मैथ लेनी ही लेनी चाहिए अगर आपकी मैथ स्ट्रांग है, राइट। मैथ बहुत ही वीक है सर, बड़ी मुश्किल से मैथ में हम पास होते हैं, मैथ में बिल्कुल भी हमें इंटरेस्ट नहीं है, फिजिक्स केमिस्ट्री बहुत पसंद है सर, हम बायो ले सकते हैं क्या? बायो हमने 10th में पढ़ी हुई है, 9th में भी पढ़ी हुई है, तो बिल्कुल आप ले सकते हो। The stream is called PCB, physics, chemistry, biology. पूरा बच्चों क्लियर? जो बच्चे मैथ में अच्छे हैं वो लेते हैं पीसीएम, जो मैथ में बिल्कुल ही अच्छे नहीं हैं वो लेंगे पीसीबी। साइंस तो आपने सेलेक्ट कर ली है, पहला वीडियो देखना मत भूलिएगा जब मैंने बताया था आपको आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस में से कौन सा चुनना है। यहां पर आपने 50% सेलेक्ट कर लिया है कि मुझे साइंस लेना है। साइंस के अंदर का कंफ्यूजन इस वीडियो में मैं दूर कर रहा हूं आपका, यस और नो। चलिए अब ये सर ये पीसीबीएम बीच में क्या है? देखिए अगर आपकी मैथ अच्छी है, मैथ अच्छी है, अच्छी भी नहीं है सर मेरे 60% मार्क्स आ जाते हैं कैसे भी करके, मैं थोड़ा बहुत ठीक हूं मैथ में, बायोलॉजी भी सर मेरी अच्छी है, मैं दोनों को छोड़ना नहीं चाहता, मैथ छोड़ना नहीं चाहता और सर बायो भी मैं छोड़ना नहीं चाहता, दोनों ही मुझे पसंद है, तो सर मैं क्या करूं? देखिए आप पीसीबीएम ले सकते हैं, थोड़ा बहुत वर्कलोड आपका बढ़ जाएगा, मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन ये एडेड एडवांटेज देता है अगर दोनों बायोलॉजी और मैथमेटिक्स दोनों आपकी अच्छी है। पूरा बच्चों क्लियर? थोड़ा बहुत वर्कलोड बढ़ जाएगा क्योंकि यहां पर physics, chemistry, biology, mathematics plus एक लैंग्वेज का एडिशनल सब्जेक्ट आपको पढ़ना पड़ेगा। यस और नो? अब देख लेते हैं कंपलसरी सब्जेक्ट कौन कौन से रहते हैं पीसीएम, पीसीबी और पीसीबीएम में। Compulsory physics, chemistry, mathematics normal सी बात है, PCM stand for physics, chemistry, mathematics. एक लैंग्वेज का आ जाएगा जो आपका इंग्लिश का रहेगा। यहां पर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स और एक लैंग्वेज इंग्लिश, राइट। एक एडिशनल सब्जेक्ट आपका बढ़ गया। फोकस ज्यादा है, मेहनत ज्यादा है, लेकिन मेहनत जहां पर है रिजल्ट भी उतना ही अच्छा है। यस और नो? क्योंकि मैथ्स का एडवांटेज एंटायर लाइफ आपको मिलने वाला है। इनकेस अगर आपकी मैथ अच्छी है, 50% भी अगर अबव आप मैथमेटिक्स में लाते हो तो हमेशा मैथ की तरफ आपको फोर्स करूंगा, क्योंकि मैथ्स ज्यादा सब्जेक्ट आपको through out your entire career मदद करेगा, राइट। चलिए मेडिकल लाइन का देखते हैं। पीसीबी का physics, chemistry, biology and English is your compulsory subject. अब पीसीएम में ऑप्शनल सब्जेक्ट देख लेते हैं हम। यहां पर अलग अलग स्कूल्स, अलग अलग इंस्टीट्यूशंस वगैरह आपको अलग अलग ऑप्शनल सब्जेक्ट प्रोवाइड कराते हैं। डिपेंड्स कि उनके पास टीचर है या नहीं है, करिकुलम में उनके वो कोर्स या सब्जेक्ट है या नहीं है। देखिए ऑप्शनल में कंप्यूटर साइंस आप ले सकते हैं पीसीएम के साथ, इकोनॉमिक्स आप ले सकते हैं, फिजिकल एजुकेशन, कंप्यूटर साइंस जिनको कंप्यूटर लाइन में इंटरेस्ट है, बीसीए वगैरह करना है फ्यूचर में, फिजिकल एजुकेशन खेलकूद में इंटरेस्ट है, राइट, फिजियोथेरेपी वगैरह, फिजियोलॉजिस्ट वगैरह इस लाइन में थोड़ा बहुत आप इंक्लाइन है तो आप अपना स्पोर्ट्स में भी करियर बना सकते हैं, फिजियो बन सकते हैं, कोच बन सकते हैं, राइट। आर्किटेक्चर लाइन में आप इंजीनियरिंग ड्राइंग भी इसको कहा जाता है, right. Fine arts, music, dance, जो थोड़ा क्रिएटिविटी है आप में फाइन आर्ट्स आप चूज कर सकते हैं, आप साइकोलॉजी भी चूज कर सकते हैं, राइट। तो पीसीएम के साथ ऑप्शनल सब्जेक्ट में आपके ऊपर चॉइस है, जो भी आपको लगे कि आपका जो गोल है उसको अचीव करने में कौन सी सबसे बेस्ट फील्ड रहेगी इन ऑप्शन में से, वो आपको चुनना है। यस और नो? सिर्फ इस बेसिस पे नहीं चुनना कि यार इसका रिजल्ट अच्छा जा रहा है, इसके पढ़ना कम पड़ता है इसलिए मैं ये चुन लेता हूँ, मेरी परसेंटेज अच्छी आ जाएगी। नहीं, ये गलती मत करिएगा। जो भी आपको गोल को अचीव करने में, जो भी सब्जेक्ट आपके गोल को अचीव करने में आपकी मदद करेगा, आपको वही सब्जेक्ट चुनना है एज अ ऑप्शनल और as an additional. Yes और नो? चलिए यहां पर पीसीबी में ऑप्शनल देखते हैं। यहां पर बायोटेक्नोलॉजी आपको ऑप्शनल में मिलेगा, मैथमेटिक्स ऑप्शनल में अगर मिलता है तो वो पीसीबीएम हो जाता है, राइट। साइकोलॉजी आपको मिलता है, इकोनॉमिक्स आपको मिलता है, फिजिकल एजुकेशन और होम साइंस भी आपको मिलता है बायोलॉजी में। पूरा बच्चों क्लियर? तो आपको ये ऑप्शनल सब्जेक्ट मिलेंगे पीसीबी में, ये पीसीएम में, और इन कॉम्बिनेशन या ऐसे ही मिले जुले सब्जेक्ट आपको पीसीबीएम में भी मिलते हैं। पूरा बच्चों क्लियर? तो ये थी तीन सब्जेक्ट की जानकारी या तीन स्ट्रीम की जानकारी साइंस के अंदर ही, पीसीबी, पीसीबीएम और हम पीसीएम। पूरा बच्चों क्लियर? तो ये हो गई सब्जेक्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन। अब देख लेते हैं कि भैया अगर आपने पीसीएम चुना है, पीसीबी चुना है, तो आगे जाके 12th के बाद कैरियर ऑप्शन कौन कौन से डिग्री कोर्सेज हैं, डिप्लोमा सर्टिफिकेट कोर्सेज है, मास्टर कोर्सेज है, पीजी कोर्सेज हैं जो आप बच्चे कर सकते हैं और अच्छा खासा सैलरी पैकेज ले सकते हैं बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी से या बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन से, राइट। चलिए पीसीएम के कैरियर ऑप्शन देख लेते हैं। जो बच्चे मैथमेटिक्स या इंजीनियरिंग फील्ड में या साइंस फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हैं, taking PCM as their main stream. Engineering में आप अपना कैरियर बना सकते हैं, राइट। अगर आपका मैथमेटिक्स सेक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है तो आप इंजीनियरिंग में इंक्लाइंड है, वहां पर इंटरेस्ट है आपका, तो आप बीटेक कर सकते हैं या बीई बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर सकते हैं। बहुत वेरियस फील्ड है, मैकेनिकल है, राइट, आप सीएस कंप्यूटर साइंस से कर सकते हैं, IT line से कर सकते हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन से कर सकते हैं, टेलीकम्युनिकेशन से कर सकते हैं। बहुत सारी जो आप नाम बोलो साइंस में, इंजीनियरिंग फील्ड में, उस स्ट्रीम में स्पेशलाइजेशन में आप बीटेक अपना कर सकते हैं। तो बीटेक में वेरियस स्पेशलाइजेशन और फील्ड होती है जिसमें भी आपको ज्यादा इंटरेस्ट है उसमें आप अपना बीटेक या बीई कंप्लीट कर सकते हैं। आर्किटेक्चर लाइन में आप अपना कैरियर बना सकते हैं। अगर आपने ऑप्शनल यहाँ पर आर्किटेक्चर लिया है और आर्किटेक्चर लाइन में आपको इंटरेस्ट है तो B arch bachelor of architecture आप एक कोर्स होता है, डिग्री कोर्स होता है, वो आप कर सकते हैं। बेसिकली बीटेक वगैरह 4 साल के होते हैं, बी आर्च भी 4, 3, 3.5, 4 साल का हो जाता है, डिपेंड करता है अलग अलग यूनिवर्सिटी में। कंप्यूटर एप्लीकेशन फील्ड में भी जा सकता है एक पीसीएम का स्टूडेंट, राइट। बीसीए कर सकता है, उसके बाद एक एमसीए कर सकता है। आगे देखेंगे मर्चेंट नेवी, डिफेंस, ऐसी सर्विसेज में अगर जाना है तो आप एनडीए और सीडीएस का एग्जामिनेशन दे सकते हैं। मेक श्योर ये पीसीबी वाले नहीं दे सकते हैं, सिर्फ पीसीएम वालों के लिए ही ये NDA, CDS वगैरह लाइन है। यस और no? Commercial pilot you can become, right. Agriculture में अपने करियर बना सकते हैं आप। बीएससी एक नॉर्मल डिग्री है, 3 साल की डिग्री है, वो वेरियस वेरियस फील्ड में आप कर सकते हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर में, मैथमेटिक्स में, केमिस्ट्री में, और भी बहुत सारा है जिसमें आपको इंटरेस्ट है। बीएससी में भी बहुत सारी स्पेशलाइजेशन है। बीएससी एक नॉर्मल डिग्री है जहां पे बीटेक और बीए एक प्रोफेशनल डिग्री है। यस और नो? पूरा बच्चों क्लियर? गवर्नमेंट सेक्टर में आप अपना करियर बना सकते हैं जिस भी सेक्टर में आप चाहें, क्योंकि आपको एडेड एडवांटेज मिलने वाला है मैथमेटिक्स का, जो कि हर कंपटीशन एग्जाम में होती ही होती है, चाहे बैंकिंग सेक्टर हो, एसएससी हो, सिविल सर्विसेज हो, इंश्योरेंस का एग्जामिनेशन हो, या फिर XYZ जो भी गवर्नमेंट सेक्टर का एग्जामिनेशन है आप दे सकते हैं। pcm का स्टूडेंट दे सकता है after successful completion of their degree. आप बीएससी कर रहे हैं, बीटेक कर रहे हैं या जो भी अदर डिग्रीज कर रहे हैं, उसके बाद आप गवर्नमेंट सेक्टर के एग्जामिनेशन दे सकते हैं। यस और नो? अब देख लेते हैं pcb में क्या कैरियर ऑप्शंस होते हैं। देखिए डॉक्टर्स वाली लाइन है, आपको पता है बायोलॉजी है, तो कहीं ना कहीं बहुत सारे ऑप्शंस यहां पर भी आपको मिलने वाले हैं। अगर आप डॉक्टर लाइन में जाना चाहते हैं तो ऑब्वियस सी बात है एमबीबीएस आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। सिर्फ डॉक्टर ही नहीं, डेंटिस्ट भी आप बन सकते हैं। For that you can do BDS, bachelor in dental surgery. फिर आप आयुर्वेदा कर सकते हैं, BAMS कर सकते हैं, आयुर्वेदा में एक डिग्री कोर्स होता है। होम्योपैथी में भी अपना करियर बना सकते हैं, BHMS नाम से होता है। वेटरनरी साइंस में, राइट, यहाँ पर BVSc होता है हमारा, वो आप कर सकते हैं, डिग्री कोर्स है ये भी। फिजियोथेरेपी में BPT नाम से होता है, ये हमारा कोर्स होता है, वो आप कर सकते हैं। बायोटेक्नोलॉजी में अपना करियर बना सकते हैं, हॉर्टिकल्चर में, मेडिसिन में, ये सारी चीजें में आप क्या कर सकते हैं। मेडिसिन वगैरह में तो आप pharma, B pharma, D pharma भी कर सकते हैं। फूड टेक्नोलॉजी हो गया, न्यूट्रिशन हो गया, तो इसमें भी आप वेरिएट अलग अलग डिग्री कोर्सेज हैं जो आप कर सकते हैं। हॉर्टिकल्चर वगैरह में आप बीएससी के थ्रू भी जा सकते हैं, राइट। तो ये सारी न्यूट्रिशन एंड डाइटिशियंस वगैरह के कोर्सेज आप कर सकते हैं, चाहे आप डिग्री कोर्सेज हो गया, डिप्लोमा कोर्सेज हो गया। तो बायोलॉजी वालों के पास भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, सिर्फ जरूरी नहीं है कि बायो लिए तो सिर्फ आपको डॉक्टर ही बनना पड़ेगा, वेरियस अलग अलग फील्ड्स हैं, राइट। आप बीएससी भी कर सकते हैं अपने रेलेवेंट बायो वाली फील्ड के थ्रू, राइट। और डिफरेंट होम्योपैथी हो गई, आयुर्वेदा हो गया, वेटनरी वगैरह हो गया, डेंटिस्ट वगैरह हो गया, तो इन सारी फील्ड्स में भी अपने करियर बना सकते हैं, राइट। आने वाले वीडियोस में बहुत कुछ मिलने वाला है आपको साइंस से रिलेटेड, क्योंकि मैं अलग अलग हर एक स्पेसिफिक फील्ड को एक्सप्लोर करने वाला हूं। बीटेक में क्या क्या ऑप्शन है, स्पेशलाइजेशन पे वीडियो आने वाला है, अलग अलग मेरे वीडियोस बने हुए हैं पहले ही। जो भी आपको कंफ्यूजन होता है, ऑलमोस्ट 80 to 90% मेरे वीडियोस इनमें बने हुए हैं, तो जो भी आपको नाम समझ में नहीं आता उसके बाद में जो भी आप नाम लिखेंगे, जैसे बीएससी आप एग्रीकल्चर सर्च कर रहे हैं बाय सुनील अधिकारी, आप सर्च कर सकते हैं BSc agriculture by Sunil Adhikari, आप NDA by Sunil Adhikari, CDS by Sunil Adhikari. तो इसमें बहुत सारे वीडियो मैं पहले ही बना चुका हूं। जैसे इसमें मैं बीवीएससी पे, वेटनरी साइंस पे वीडियो बना चुका हूं, एमबीबीएस के ऊपर, बीडीएस के ऊपर आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे मेरे। तो आप सर्च कर सकते हैं मेरे वीडियोस, आप जो भी टॉपिक सर्च कर रहे हैं उसका नाम बाय सुनील अधिकारी मेरा नाम लिख के, तो आपको बहुत सारे वीडियोस पहले ही मिल जाएंगे, राइट। तो ये था आफ्टर 10th अगर आप साइंस लेना चाहते हैं तो ये आपको सब्जेक्ट मिलने वाला है, ये कैरियर अपॉर्चुनिटीज मिलने वाली है, तो चॉइस आपकी है, राइट। आने वाले वीडियोस में मैं साइंस लेने के बेनिफिट्स और नेगेटिव्स भी आपको बताने वाला हूं, तो वो वीडियो भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। मिलेंगे उस वीडियो पे किसी और एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। जब तक पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.